अभी अफ्रीका के अंदर समिट होने जा रही है, वहाँ पर 67 कंट्रीज आ रही हैं, वहाँ के बड़े बड़े वज़ीर आ रहे हैं, हम नहीं हैं उधर।
उसकी मेन वजह यही है कि यार ये आपके ज़ाती इंटरेस्ट है ना हमारे लीडरान के, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा ना पीक लेवल पे।
ग्लोबली आप दुबई में रहें, सऊदीया में रहें, वहाँ पर कौन सी कौम की आपने ज़्यादा रिस्पेक्ट पाई, पाकिस्तानियों की या फिर हिंदुस्तानियों की?
जी सर, वहाँ पे पाकिस्तानियों की ज़्यादा रिस्पेक्ट है।
वो इस काबिल हो सकते हैं, कैपेबल हो सकते हैं। हमें भी उतना ही टाइम हुआ है, हमें भी इतना ही टाइम हुआ, आप देख सकते हैं आज़ादी तो कटी ली थी।
हाँ। नहीं नहीं, उनकी हिस्ट्री हमसे ज़्यादा पुरानी है।
किस तरह से?
जा रहे हैं तो कहते हैं where are you from, you Pakistan go to, तो इंडिया को welcome, Bangladesh welcome, Sri Lanka welcome, हम उनसे भी गए गुजरे हुए हैं।
Kashmir को डेवलप नहीं कर रहे, Kashmir को दबाने की कोशिश है, ठीक है, और ये हमेशा से ऐसा ही होता आ रहा है। ये हमारे हुक्मरान की नाअहली है,
आज तक Kashmir की बात कर करके footpaath पे आ गए हम,
बिल्कुल ऐसा ही है।
छोड़ दें उसे। बहुत प्यारी बात
तो ये मसला ये है कि हम मुसलमान किसी जगह से नहीं डरते। जो दो लोग डरते हैं वो इसलिए डरते हैं कि यार खाम खा मुझे महकमा खींचेगा, खाम खा मुझे लोग जलील ख्वार करेंगे।
जो मुसलमानों का कत्ले-आम हुआ है ना इंडिया में पिछले दस सालों में, ठीक है, वो पूरी दुनिया ने देखा है, और अभी भी वही कुछ हो रहा है मुसलमानों के साथ।
सर। वो तो क्या वहाँ से आप यहाँ से मुसलमानों की बात करते हैं, वो तो कहते हैं आप लोगों ने अपने ईसाइयों पर, आप लोगों ने जब pakistan जब आज़ाद हुआ था 21% हिंदू थे, ख़त्म होकर 1% से भी कम रह गए।
ये तो हम खुद गलत हैं। अगर हम हिस्सा लेंगे, हम चलेंगे तो जानों का नजराना पेश करेंगे। ये तो हिंदुस्तान pakistan जो है उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का चला गया हुआ है।
जगह खड़े हैं।
अभी तक कोई सवारी नहीं आई।
सवारी आती ज़रूर है मगर वो किराया तो अपनी मर्ज़ी का बताती है। वो किराया हम कैसे अफोर्ड करेंगे? गैस इतनी महंगी है, पेट्रोल महंगा है, उसमें तो बेहतर है हम खड़े रहें तो ठीक है। कर गया।
सर गाइस, मैं इनसे बात करने आया था ग्लोबली हालात जो हमारे क्या चल रहे हैं, हमारे पॉलिटिक्स के ग्लोबली हालात क्या चलने आ रहे हैं। यकीन करें इनकी ये बातें सुनने के बाद तो मैं इनसे क्या सवाल करूं। यहाँ पर हमारे मुल्क के अंदर हमारे जो गरीब तबका, जो छोटा तबका, जो middle class, lower middle class तबका है, उसके ये हालात हैं, तो मैं उनसे ग्लोबली लीडर्स के बारे में क्या बातें करूँ?
क्या यार कोई किसी को फांसी लगा देगा? जिंदगी एक आनी और जानी चीज़ है, आज भी मरना और कल भी मरना। हैं आप, आप तीनों सूबों को रोक दें, एक सूबा सरहद को आगे लगा दें और इनकी इंडिया की फौज देख लें और इनके लोगों को देख लें, एक बंदा भी आगे लड़ने के लिए आ जाएगा तो देख लेना।
किस तरह से सर? इकहत्तर में हमारे तिरसठ हज़ार फौजी उनके कब्जे में गए, कैसे गए? इस हालात के अंदर कश्मीरियों को कहेंगे आप हमारे पास आ जाओ, वो सब कुछ छोड़कर क्या हमारे पास आएंगे? वो
कोई भी नहीं आएगा, कोई अपने बाप की कब्रें और घर बार नहीं छोड़ कर आएगा। अगर उनको क्या हम दे सकते हैं?
ग्लोबली हम हमारा बाइकआउट क्यों हो रहा है? ग्लोबली अगर मैं बात करूं आपको तो बड़ी बड़ी कंट्रीज हमारा बाइकआउट कर रही हैं। अभी एक मीटिंग होती है सऊदी अरेबिया के अंदर, सऊदी अरेबिया जिसे हम अपना राइट हैंड कहते हैं, वो भी हमें नहीं बुलाता। इंडिया को फर्स्ट प्रायोरिटी पे बुलाता है। इंडिया को कहता है कि भाई आप आओ, यूक्रेन और रशिया के मामले में बात करो। pakistan को बुलाता ही नहीं, हमारे फॉरेन मिनिस्टर, हमारे मिनिस्टर को किसी को नहीं बुलाता। क्यों हमारा बायकॉट हो रहा है?
सर फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा बायकॉट पता है क्यों हो रहा है? उसकी मेन वजह पता है क्या है? मेन वजह ये है बिजनेस बिजनेस इंटरेस्ट है उनके, ठीक है, सऊदी अरब के इंडिया के साथ, ठीक है, खलीजी रियासतों के साथ।
जी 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 जी।
इसकी वजह से pakistan के साथ इस तरह की ज़्यादती हो रही है, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि अरबों खरबों डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट है ना, उसका फ़ायदा सिर्फ आगे सऊदी अरब, यूएसए और चाइना और ये जो सुपर पावर्स हैं, ठीक है, रशिया हो गया आपका, ठीक है, उनको ज़्यादा फ़ायदा है इस चीज़ का, ठीक है। pakistan के साथ शुरू से ऐसे ही हो रहा है, ठीक है। और pakistan की जो आप पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं ग्लोबली, ठीक है, उसमें मेरा नहीं ख्याल कोई इंटरेस्ट है उनका, उनके अपने ज़ाती मुफाद है यार।
हमारा बायकॉट हो रहा है, दूसरी तरफ इंडिया का जे जे कार क्यों हो रही है हर तरफ? इंडिया को क्यों लोग एक्सपेक्ट एक्सेप्ट कर रहे हैं, हमें एक्सपेक्ट नहीं कर रहे?
भाई मेरे यही तो मैं बात आपसे कर रहा हूँ कि बिजनेस इंटरेस्ट है उनके अरबों खरबों डॉलर्स के,
अच्छा, तो वो इस काबिल हो सकते हैं, कैपेबल हो सकते हैं।
दैट्स द रीज़न.
हमें भी उतना ही टाइम हुआ है, हमें भी इतना ही टाइम हुआ।
हाँ।
आप देख सकते हैं आज़ादी तो कटी ली थी।
नहीं नहीं, उनकी हिस्ट्री हमसे ज़्यादा पुरानी है।
किस तरह से?
वो हमें आज़ाद हुए सेवेंटी सिक्स ईयर्स हुए हैं, ठीक है, इंडिया को भी सेवेंटी सिक्स ईयर्स हुए हैं, ठीक है। वहाँ पे सबसे मेन चीज़ पता है क्या है? रूल्स एंड रेगुलेशन। उनके रूल्स ऑफ लॉ जो है ना, वो हमसे कई गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, और यहाँ pakistan में कोई रूल्स नहीं है। क्या कहते हैं आप?
सही कह रहे होंगे आप, मैं अपनी राय तो दूंगा नहीं। बात करने का पर्पस यहाँ पर यह है, अगर आज हमारी वर्ल्ड वाइड के रिस्पेक्ट होती तो क्या हमारा पासपोर्ट की रैंकिंग दुनिया में चार नंबर पे होती? अगर मैं बात करूं, किसी की भी बात कर लो, अफगानिस्तान का हमसे ज़्यादा अच्छा स्ट्रॉन्ग पासपोर्ट है। अगर मैं बात करूं तो वर्ल्ड वाइड के अंदर हमारे फॉरेन रिजर्व नहीं है, दुनिया हमें बुलाती नहीं है।
ये बात आपको बड़ी अच्छी तरह से पता है, जो हमारे हुक्मरान है ना, लीडर है हमारे वो, ठीक है, इस मुल्क को लूट के खा गए हैं, ठीक है, इसमें तो कोई शक नहीं है ना। सिर्फ इतना ही कहूँगा।
अफ्रीका, अभी अफ्रीका के अंदर समिट होने जा रही है, वहाँ पर सिक्सटी सेवन कंट्रीज आ रही हैं, वहाँ के बड़े बड़े वजीर आ रहे हैं, हम नहीं है उधर।
उसकी मेन वजह यही है कि यार ये आपके ज़ाती इंटरेस्ट है ना हमारे लीडरान के, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा ना पीक लेवल पे हैं। ये लास्ट टाइम जो दो हज़ार अठारह में इमरान खान ने हुकूमत बनाई, ठीक है, वो इसीलिए आया था कि इस pakistan के मामलात फाइनेंशियली, इंटरनेशनली हर लिहाज से बेहतर कर सके, लेकिन उसको भी दबा दिया गया हुआ है।
इंडिया कितना आगे चला गया हमसे?
इंडिया हमसे बहुत आगे है सर, हम बहुत पीछे हैं।
क्यों?
उसकी वजह यही है सर, उनकी अरबों खरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट्स है, बिजनेसेस हैं उनके
कहाँ पे?
डिफरेंट कंट्रीज़ में, अमेरिका के साथ भी और अदरवाइज यूरोप में भी।
हम तो कहते हैं वहाँ पर गुर्बत बड़ी है
ये लास्ट टाइम आपने देखा नहीं, एप्पल का स्टोर खुला इंडिया में, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही है।
जी, वो भी जम्मू एंड kashmir के अंदर।
वो kashmir को कितना डेवलप कर रहे हैं, बात कहीं और चली जाएगी।
kashmir को डेवलप नहीं कर रहे, kashmir को दबाने की कोशिश है, ठीक है। और ये हमेशा से ऐसे ही होता आ रहा है, ये हमारे हुक्मरान की नाअहली है,
आज तक kashmir की बात कर करके footpaath पे आ गए हम,
बिल्कुल ऐसे ही है।
अब छोड़ दें उसे
देखें, कायदे आज़म ने कहा था, कायदे आज़म ने कायदे आज़म ने कहा था कि जो kashmir है ना वो pakistan की शाहरग है, ठीक है।
या या जी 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 जी
ये सिर्फ बातों में अच्छा लगता है मेरे हिसाब से, मेरे ख्याल से। हम एज आ जो कौम है ना, नेशन है हम, ठीक है, हम बेहिस कौम बन चुके हुए हैं पिछले 25 से 30 साल के अंदर। 25 से 30 साल बैकवर्ड जाएं आप, हालात बहुत बेहतर थे लोगों।
उसी kashmir की उसी kashmir की बात बताऊंगा। कितनी साठ साठ लाख आबादी होगी, अस्सी लाख आबादी होगी। उस साठ और अस्सी लाख की आबादी के लिए, उस ज़मीन के टुकड़े के लिए आज पूरे pakistan के हालात देखिए कितने बद से बदतर हो गए हैं।
यही वजह थी कि कायदे आज़म ने pakistan को और india को अलहदा कर दिया था कि इसमें उनका भी फ़ायदा है और हमारा भी फ़ायदा है।
तो क्या फ़ायदा निकला?
फ़ायदा उनका हमारा और ये निकला कि यार इस वक्त जो india में लोगों,
वो तो वो फ़ायदे में रह, india फ़ायदे में रह गया।
जो मुसलमानों का कत्ल-ए-आम हुआ है ना india में पिछले 10 सालों में, ठीक है, वो पूरी दुनिया ने देखा है और अभी भी वही कुछ हो रहा है मुसलमानों के साथ।
सर जी,
that's the only reason, इसी वजह से कायदे आज़म ने pakistan और india का दो कौमी नज़रिया पेश किया था कि जब हम एक अलग कौम बनेंगे ना तो हम आज़ाद होंगे। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि हम एक आज़ाद कौम है।
अभी अगर मैं बात करूं, वो तो क्या वहाँ से आप यहाँ से मुसलमानों की बात करते हैं, वो तो कहते हैं आप लोगों ने अपने ईसाइयों पर, आप लोगों ने जब pakistan जब आज़ाद हुआ था इक्कीस परसेंट हिंदू थे, ख़त्म होकर एक परसेंट से भी कम रह गए।
हमारे दो कौमी नज़रिए में सबसे पहली बात ये थी कि यहाँ पे जो मेजोरिटी और मिनॉरिटी है ना, उन सबको उनके हक दिया जाएगा।
क्या दिए जा रहा है अभी?
काफ़ी हद तक दिया जा रहा है, लेकिन ये जो लास्ट टाइम ये जो जड़ांवाला में, ठीक है, ये जो चर्च को जलाया गया है, ये दीवारें गिरा गिर, पूरा गिरजाघर जो था वो भी काफ़ी सोसाइटी, काफ़ी लोग इफ़ेक्ट हुए हैं।
चर्च को नहीं जलाया गया, पूरा बस्ती को जला दी गई। काफ़ी हाँ जी।
इस वजह से pakistan की जो रेपुटेशन है ना, उसको काफ़ी फ़र्क पड़ा है यार, नुकसान हुआ है, हमारा नुकसान है ये।
और उससे पहले कराची में दो मंदिर भी तोड़ दिए गए।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, ये बहुत ही गलत गलत चीज़।
हम यहाँ पर हम यहाँ पर हम कह फिर भी कहते हैं कि माइनॉरिटीज़ को हम पूरा हकूक दे रहे हैं, लेकिन हमारे बीच में भी गलतियाँ खामियाँ हैं।
सर बात पता है क्या है, बात ये है कि जब आपके पास खाने के लिए पैसे नहीं ना होंगे तो सबसे पहले आप खाने के बारे में सोचेंगे, ठीक है। जब आपका पेट भर जाएगा ना उसके बाद आप मुल्क का सोचेंगे। और यहाँ के जो हुक्मरान है ना, उन्होंने अवाम को इसी तरह दबाया है कि अपनी जेबें भर लो, अपना पेट भर लो, अवाम का क्या, अवाम तो वैसे ही गुजर बसर कर रही है, जीना मुश्किल हो गया वह लोगों का यहाँ पे।
आप एक पढ़े लिखे एजुकेटेड पर्सन है, pakistani है, तो क्या सोच रहे हैं, क्या फ्यूचर है pakistan में
pakistan का फ्यूचर, मैं तो अल्लाह ताला से ये दुआ मैं अल्लाह ताला से यही दुआ करता हूँ कि pakistan का फ्यूचर अच्छा हो, ठीक है, क्योंकि यार यहाँ
आपका फ्यूचर? आप अपना फ्यूचर क्या देखते हैं यंग होते?
मैं अभी फ़िलहाल कोई फ्यूचर नहीं है।
बाहर जाने का सोच रहे हैं, मौका मिले तो जाएंगे?
नहीं, मैं मुझे अगर मौका मिलेगा मैं बाहर नहीं जाऊँगा।
क्यों?
उसकी वजह ये है कि यार मैं ये चीज़ समझता हूँ कि यार अगर आप बहैसियत एक इंसान, ठीक है, <clears throat> अपने मुल्क में इतनी तरक्की करें आप खुद इंडिविजुअली तौर पे, ठीक है, उसका फ़ायदा अगर आप जब आप कुछ बन जाते हैं उसके बाद उसका फ़ायदा आप लोगों को दें। ये
अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, हर फ़र्द है कौम के मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। आजकल जो मुल्क के हालात पैदा हुए हैं ये हमारे ख़ुद करदा और दूसरे क्राइसिस की वजह से हुए हैं। दुबई में भी आए हैं क्राइसिस, सऊदीया में भी आए हैं, वहाँ पे भी लोग मुहाजिर हुए और करोड़ों लाखों का नुकसान किया। लेकिन जो कुछ अभी हो रहा है इसकी सबसे ज़्यादा ज़िम्मेदारी उसके बाद चीफ जस्टिस है और इसके बाद अदलिया, पुलिस और जितने भी आला हुकाम मोड़ों पे तारे लगा के और ठंडी गाड़ियों में घूम रहे हैं उनकी है। मैं कभी टीवी देखता था, सोचता था कि कभी रिक्शा ड्राइवर चिल्ला रहा है, कभी मज़दूर चिल्ला रहा है, कभी राहगीर चिल्ला रहा है। तो यहाँ पे मैंने सोचा कि शायद pakistan के हालात बेहतर है, इमरान खान साहब आ रहे हैं तो दुनिया के हालात शायद बदल जाएंगे। रही बात हमारी सियासत की, अगर हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और जितने भी आला हुकाम हैं जिनके हाथ में अल्लाह ताला ने पावर दी है, अगर वो मुल्क को सही चलाना चाहें तो मुल्क सही चल सकता है, अगर ना चलाना चाहें, अपनी जेबें भरनी है तो वो आपके सामने है। और उन लोगों की इज़्ज़त हम लोग खुद कर रहे हैं, चाहे वो लंदन में हो, चाहे वो यूएसए में हो।
सर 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 एक सवाल पूछूंगा आपसे सर, ग्लोबली आप दुबई में रहें, सऊदीया में रहें, वहाँ पर कौन सी कौम की आपने ज़्यादा रिस्पेक्ट पाई, पाकिस्तानियों की या फिर हिंदुस्तानियों की?
जी जी सर, वहाँ पे पाकिस्तानियों की ज़्यादा रिस्पेक्ट है, लेकिन इससे ज़्यादा रिस्पेक्ट जो है हमारी हुकूमत की और आर्मी की है। आम पब्लिक की जो है ना वो इनसे कम है।
सर फिर इतनी रिस्पेक्ट है तो वहाँ पर pakistan के बाइकआउट क्यों चलता? हमारी कोई प्रोडक्ट वो लेते क्यों नहीं? गंदम चावल पहले हम बेचते थे, अब वहाँ पर india बेचता। हमारे प्याज वो लेते नहीं, india के प्याज लेते हैं। india बैन लगाने की बात करता तो वो पाँव पर गिर जाते हैं। क्या वजूहत है?
हम जो है ना वो अच्छा अखलाक से पेश नहीं आते, और जो हम बाहर माल एक्सपोर्ट करते हैं वो इस क्वालिटी का नहीं होता कि वो आम क्वालिटी के बराबर चले। और जो india वाले हैं वो चावल और जो भी सामान बेचते हैं वो घटिया होता है और वो चलता है। लेकिन जो हमारा pakistan का चावल है, किन्नो है, वो pakistan के अलावा पूरी दुनिया में कहीं उसका म्यार नहीं है। सबसे अच्छा और आला क्वालिटी है।
सर अगर इतने अच्छी क्वालिटी और हर मयार की चीज़ें हम देते हैं तो सर ग्लोबली हमारा बाइकआउट क्यों हो रहा है?
जी
अगर मैं एक मिनट सुन लें सुन लें सर, बाइकआउट हो रहा, सऊदीया के अंदर एक मीटिंग होती है जिसके अंदर रशिया और यूक्रेन की बात होती है, वहाँ पर india को बुलाया जाता है, फर्स्ट प्रायोरिटी india को दी जाती है, सबसे पहली कॉल india के narendra modi को दी जाती है, लेकिन हमारे किसी भी लीडर को बुलाया नहीं जाता, तो रिस्पेक्ट किसकी ज़्यादा?
सर, बाईकाट कुछ जी सिर्फ हम अपने पैसे लेने और माल लेके अपनी जेबें भरने के चक्कर में हैं। अगर इमरान खान आया तो वो कुछ करके दिखाना चाहता था। इससे पहले हम नवाज शरीफ के लिए दुआएं करते थे, पहले वज़ीर आज़म और सदरों और मुशर्रफ के लिए दुआएं करते थे, जो मुल्क के हालात बेहतर हैं। आज नरेंद्र मूर्ति modi जो है और वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का दोस्त है। ऊपर से लोगों को दिखाने के कुछ और हैं, अंदर से इनकी कहानियाँ कुछ और हैं। दोस्त के घर में दोस्त कभी डाका नहीं मारेगा और कभी जो लोगों को बम से नहीं मारेगा, कभी पानी से नहीं मारेगा, दोस्त को दोस्त से अहमियत होती है।
सर यहाँ पर एक बात पूछूंगा, अभी अफ्रीका के अंदर एक मीटिंग हो रही है जिसके अंदर सिक्सटी सेवेंटी कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर मीटिंग होगी ग्लोबली तौर पर, वहाँ पर भी सबसे पहले इंडिया को बुलाया गया और उसके साथ बांग्लादेश को साथ लेके जा रहा है इंडिया अपने, pakistan को वहाँ पर भी नहीं बुलाया गया।
जी
हमारा बायकॉट क्यों हो रहा है, इंडिया को इतनी अहमियत क्यों दी जा रही है दुनिया?
सर, बांग्लादेश को और इंडिया को इसलिए अहमियत दे रहे हैं कि वो जो है ना इंडिया वाले हर काम करना जानते हैं, बांग्लादेश वाले लेडीज़ एंड जेंट्स हर काम करना जानते हैं, pakistani वो इतना नहीं झुकते और ना इतना काम करते हैं। और हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं, जो हमारे जो बेकारी हैं, वो सिर्फ पैसे निकालते हैं और अपनी जेबें भरते हैं, ना अवाम का सोचते हैं ना मुल्क का सोचते हैं। अगर वो अपनी इज्जत के और अना की खातर चलेंगे तो वो ये लोग हमारे पास आएंगे, ना हम इनके पास जाएंगे और ना इनके हम तलवे चाटेंगे।
सर आज इंडिया चांद पर चला गया, चंद्रयान मिशन लॉन्च कर दिया उसने, वो सूर्या सूरज पे भी जा रहा है और समंदरयान भी लॉन्च कर दिया। यहाँ पर हमें टेक्नोलॉजी की तो छोड़ो, रोटी नहीं पूरी हो रही, ये क्या कसूर है, वो इतनी डेवलपमेंट की तरफ क्यों जा रहे हैं?
जी सिर्फ हम करप्शन की तरफ जा रहे हैं। मैंने आपको पहले भी कहा है कि अगर अफ, हम खुद और हर अफराद जो है ना मिल के जुल के काम नहीं करेगा ना तो मुल्क का अल्लाह ही हाफिज़ है। देखिए कोई कहता जी मैं वोट नहीं देता, मैं किसी की सियासत में नहीं जाता, जब हम नहीं जाते तो हम खुद गलत हैं। अगर हम हिस्सा लेंगे, हम चलेंगे तो जानों का नजराना पेश करेंगे। ये तो हिंदुस्तान pakistan जो है उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का चला गया हुआ है, जब हमारे बहुत अजदाद ग़ुलाम थे बरतानिया के, आज हम उससे भी नीचे चले गए हैं।
और इस टाइम तरक्की के हिसाब से कौन ज़्यादा आगे है, हम या फिर इंडिया?
सर इंडिया हमसे आगे है, लेकिन हम जो है ना करप्शन से आगे हैं।
ओए होए होए होए। सर अगर मैं बात करूं, दुनिया की हर किस्म की फैक्ट्री, दुनिया के हर किस्म की कंपनी इंडिया के अंदर अपने शेयर्स रखती है, हमारे पास कोई कोई इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आती, इंडिया क्यों जाती है?
सर वो गैर मुस्लिमों को वो जो है ना नवाजते हैं, तो जो हमारे नवाज शरीफ हैं, शहबाज शरीफ हैं, इनका सारा सारा कारोबार इंडिया के और बांग्लादेश के अंदर है। वहाँ पे गैस भी सस्ती, बिजली भी सस्ती, लेबर भी सस्ती। हमारे मुल्क में गैस भी महंगी, बिजली भी महंगी, लेबर भी महंगी।
सर आपने कहा गैर मुस्लिम को नवाजते हैं, तो आप देखेंगे यूएई जैसी कंट्री, यूएई भी मुस्लिम है ना, उसको तो pakistan में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए।
जी जी जी
kashmir, जम्मू एंड kashmir जो कि इंडिया के पास है सर, वहाँ पर एमार कंपनी जो एशिया का सबसे बड़ा मॉल बनाने जा रही है, क्या क्यों बना रही है?
जी सर वो इंडिया को ज़्यादा तरजीह देते हैं कि उनकी फिल्में हैं, उनके एक्टर्स हैं और जो सारे उनको जो है ना वो पहले लाते हैं। हमारी सिर्फ ये प्रायोरिटी ये है कि हमें वो अंदर के खाते से जो भी हम पैसे लेते हैं, करप्शन करते हैं, हम अपना मुंह बंद करके आ जाते हैं। हम कहीं बोलते नहीं हैं, कहीं अकड़ के बात नहीं करते। अगर हमारी यूएई में इज़्ज़त हो, कभी सऊदीया में इज़्ज़त हो, कभी दुनिया के किसी मामलात में इज़्ज़त हो, वहाँ पे जो जा रहे हैं तो कहते हैं where are you from, you pakistan go to.
तो india को welcome, Bangladesh welcome, Sri Lanka welcome, हम उनसे भी गए गुजरे हुए हैं। अगर हम बाई the वे सऊदीया जा रहे हैं तो हमारा स्टे आठ घंटे का, हम कहते हैं जी हमें दो घंटे के लिए बाहर जाना है, कहता नहीं आप पहले अपने मुल्क से वीज़ा लेके आएँ तो फिर हम आपको आउट करेंगे, वरना नो। हमारे भी इतना भी इंटरेस्ट नहीं है।
तो india को जाने देते हैं india वालों को?
जी india वालों के साथ हर तरह के यानी कि करते हैं कि उनके सफारत खाने हैं, वो रिश्वत नहीं लेते, वो बिकते नहीं हैं। हमारे जो है वो हर सफारत खाना और हर बंदा बिकाऊ है और बिकता है। और अगर ये हमारा चीफ आर्मी स्टाफ पहले से लेके आज तक जितने भी भिखारी बाहर से आए और बाहर चले गए, हम तो खुद अवाम पागल है, हमें तो खुद डंडे लेके बाहर निकलना चाहिए और इनका हिसाब करना चाहिए। ना हाई कोर्ट वाले, ना सुप्रीम कोर्ट वाले, ना सेशन कोर्ट वाले, ना पुलिस वाले कोई बात नहीं सुनते। कानून अपना मन मानी और हर बात अपनी मन मानी। और ये क्या पहले वाली दुनिया और पहले वाली सियासत नहीं रही, अभी दुनिया बदल चुकी है।
सर दुनिया बदल चुकी है, लेकिन सियासतदान हमारे यहाँ पर वही हैं जो हमारे पैंतीस सालों से हमारे ऊपर मुसल्लत है। आप देखेंगे तो किसी भी मुल्क की मिसाल ले लें, जमहूरियत हमारे मुल्क में क्या पूरी तरह हो, होती है जमहूरियत, या जमहूरियत के पीछे कुछ और ताकतें हैं?
सर पीछे और भी ताकतें हैं और हमारे पास जो नोटों की ताकतें हैं और बंदों की जो ताकतें हैं वही हैं। वो जो हमारी जो क्या कहते हैं मुआशिया जो है जो है ना वो एक ए, सरगर्म है, रुकन जो बदमाश हैं या शरीफ हैं, जो इसको बोलते हैं कि जो बाप आबाओ अजदाद से चले आ रहे हैं, बंदे भी मरवा रहे हैं और सारी करप्शन कर रहे हैं, ये वही टोला है। अगर वो अभी इमरान खान ला के लेके आ रहा था तो वो सारा यानी कि आपको हर बंदे को हर बच्चे को पता है। आज इलेक्शन हो जाए, दूध का दूध पानी हो पानी का हो जाए।
सर सर क्या पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात बेहतर कर लें? क्या आ, हमारे जो हालात ख़राब हैं india के साथ आज सुलह कर लें, हाथ मिला लें?
सर india के साथ सुलह मिलाने, हाथ मिलाने का या सुलह करने का कोई इशू नहीं है। हम खरीदो फरोख्त भी कर सकते हैं, ले भी दे सकते हैं। ये हमारे हुक्मरानों की बद नज़मी है और बदनीयती है और हमारी बड़ों की बदनीयती है कि हम इनके साथ नहीं मिलना पसंद करते। क्यों यहाँ से हम अगर निकलेंगे india से आगे जापान तक जा सकते हैं तो हमारा ये तरक्की का रास्ता खुला हुआ है। पीछे जाएंगे ईरान से और इराक से और पूरा गल्फ का रास्ता खुला हुआ है। जब हमारे दोनों रास्ते बंद हैं, हम किसी तरफ निकल नहीं सकते, तो हम चल क्या सकते हैं। अगर हम अफगानिस्तान की तरफ जाएंगे तो हमारा रास्ता वहाँ से बंद है, इसलिए कि वहाँ से कोई मुसाफिर रास्ता गुजर नहीं सकता। सर क्या यार कोई किसी को फांसी लगा देगा? ज़िंदगी एक आनी और जानी चीज़ है, आज भी मरना और कल भी मरना। तो जिसने क्या कहते हैं ना, काफिर है तो मुझे वो शेर नहीं याद आ रहा, अफरा मोमिन है तो तेग पे करता है भरोसा, काफिर है तो वो यानी कि समझ नहीं आ रही। बहरहाल जो है ना वो ये हाँ, तो ये मसला ये है कि हम मुसलमान किसी जगह से नहीं डरते।
सही हो गया सर, आपने बहुत प्यारी बात।
जो दो लोग डरते हैं वो इसलिए डरते हैं कि यार खाम खा मुझे महकमा खींचेगा, खाम खा मुझे लोग जलील ख्वार करेंगे। हम हर बंदे को आना चाहिए, हर बंदे को मैदान में आना चाहिए, हर काम वो करना चाहिए जो कोई नहीं करता।
सर आ, इतनी जंगें लड़ ली हमने इंडिया के साथ, फुल एंड फाइनल क्या नतीजा निकला?
जी सर, ये जंगें हैं, ये जंगें एक मजाक है। जंग लड़नी है तो आज अभी इंडिया के साथ जंग कर लो। मैं कोई जी हम कर सकते हैं।
कर सकते हैं हम? कभी कर सकते हैं?
हम आप तीनों सूबों को रोक दें, एक सूबा सरहद को आगे लगा दें और इनकी इंडिया की फौज देख लें और इनके लोगों को देख लें, एक बंदा भी आगे लड़ने के लिए आ जाएगा तो देख लेना।
किस तरह से? सर इकहत्तर में हमारे तिरसठ हज़ार फौजी उनके कब्जे में गए, कैसे गए?
सर जो अगर हम गद्दारी ना करते तो इनके क्या ज़रूरत है कि क्या हम हमें वो ले जाते।
सर देखें, एक हिस्सा हमने खो दिया इकहत्तर में इंडिया के साथ करके।
सर वो जो हमने जो हिस्सा खोआ है खोया है वो हमें हमें पहले ज़मीन के साथ नहीं मिला, वो समुद्री रास्ता था, हम वहाँ पे पहुँच नहीं सकते थे। अगर वो समुद्री रास्ता नहीं होता तो बांग्लादेश कभी pakistan से अलग नहीं हो सकता था। वो तो अंग्रेज़ों की शहादत थी, वो जो कामयाब हो गए। लेकिन अभी जो चल रहे हैं हम, वो हम खुद काम करें।
सर हमने लड़ना नहीं है ना, अब हमें पीस कम कायम करनी है, अब लड़ने का टाइम ही नहीं है।
नहीं, हम तो नहीं लड़ना चाहते, हम तो लड़ना नहीं चाहते, हम तो इंडिया वालों के साथ हर बंदे के साथ प्यार मोहब्बत से रहना चाहते हैं, लेकिन वो कोई लड़, वो भी नहीं लड़ाई कर सकते। ये आलमी सतह पे kashmir kashmir का मामला और लोगों से पैसे निकलवाने का मामला,
सर kashmir इस हालात के अंदर कश्मीरियों को कहेंगे आप हमारे पास आ जाओ, वो सब कुछ छोड़कर क्या हमारे पास आएंगे? वो
कोई भी नहीं आएगा, कोई अपने बाप की कब्रें और घर बार नहीं छोड़ कर आएगा। अगर उनको क्या हम दे सकते हैं इतना कुछ जहाँ पे वो छोड़ कर आएंगे? उनको वही रहे, वहीं रहना है। हम यानी कि अगर पूरा गल्फ और ये पूरे मुस्लिम एक हो के pakistan का साथ दें या ना से, उन वो इसलिए दे रहे हैं ना, वो अगर वो नहीं लेना चाहते तो उनको दें, अगर आप लेना चाहते हैं तो आप लें।
भाई वो इंडिया का साथ दे रहे हैं पूरा गल्फ कंट्री।
हम हम नीयत से काम नहीं कर रहे, अगर नीयत से सुबह करना तो सुबह एक मिनट में काम हो जाएगा।
बहुत शुक्रिया सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। Thank you so much, nice to talk with you.
मेरी जो है ना।
मेरा नाम है जी हसन भट्टी।
क्या हालात है, क्या रिक्शा ड्राइवर हैं,
जी जी, रिक्शा ड्राइवर हैं भाई, मेरे काम बिल्कुल नहीं है। काम तकरीबन असर के पहले खड़े हैं हम, तीन बजे के खड़े हैं।
कब से खड़े हैं? अभी तक कोई सवारी नहीं आई।
सवारी आती ज़रूर है मगर वो किराया तो अपनी मर्ज़ी का बता दिया है। वो किराया हम कैसे अफोर्ड करेंगे? गैस इतनी महंगी है, पेट्रोल महंगा है, उसमें तो बेहतर है हम खड़े रहें तो ठीक है। कोई अल्लाह का बंदा आएगा जो पैसे देने वाला होगा तो ले जाएंगे।
तो अगर सवारी नहीं आती तो घर का किराया कैसे देंगे? उसके बाद दूसरा अगर अगर अपना है तो फिर बिजली का बिल जहाँ पर इतनी महंगाई है।
हम तो वैसे भी किराए पे रहते हैं। दूसरी बात ये है कि घर से तो निकलते हैं इसी नीयत पे कि आज दिहाड़ी अच्छी लग जाएगी, मगर वो कल से भी बदतर हो जाता है और रोज़ दिन ब दिन ऐसे ही काम डाउन होता जा रहा है। कल सात सौ पकड़ा था, आज चार सौ पकड़ा है अभी तक। अब मुझे बताएं कि क्या करें हम, कैसे गुजारा होगा? इन हुक्मरानों को कौन बताए, कैसे इनको बताएं कि हम भूखे मर रहे हैं। इनका तो सोचे जो दिहाड़ीदार बंदा है वो कैसे आटा लेगा। जो आटे का तोड़ा कितना महंगा कर दिया है। दस किलो का थैला चार सौ से साढ़े छः सौ, साढ़े छः सौ से चौदह सौ रुपये का थैला हो गया है। अब मुझे आप बताएं कि गरीब आदमी आटे से भी दूर कर दी इन्होंने, तो यार क्या करेंगे हम?
सर हम तो कहते थे एटम बम बनाएंगे, घास पे खाने तो खानी पड़ेगी।
ये तो घास वाले चक्कर है मेरे भाई, एक टाइम फिर इसका मतलब है घास खाएंगे, एक टाइम अगर रोटी मिलेगी तो खाएंगे, नहीं तो फिर घास पे ही आ जाएंगे, यही होगा।
तो एटम बम से क्या करना जब अवाम, गरीब अवाम को रोटी।
एटम बम ने इन्होंने हमारे ऊपर फेंका हुआ है, इनको तो कोई असर नहीं है एटम बम का, उनको पता ही नहीं है भूख क्या चीज़ है, उन्हें तो बिल्कुल नहीं पता। आके देखें ना, हमसे बात करें आके, हम जो खाते हैं वो खा के देखें आटा या रोटी हम कैसे खा रहे हैं। सब्ज़ी लेने जाते हैं तो सब्ज़ी को हाथ नहीं लगता, दाल सब्ज़ी से महंगी है, सब्ज़ी दाल से महंगी है, सब्ज़ी गोश्त से महंगी है, ये चक्कर ही चला हुआ है। हमने तो आप कसम ले लें कि छः महीने से चिकन खाया नहीं है, वो ये यकीनी बात है, कसम खुदा की खाया ही नहीं। क्यों खाए कैसे? और रेट ही इनके इतने ज़्यादा हैं कि हम तो आधा किलो भी नहीं ला सकते मेरे भाई। बस यही है आपसे कहना गुजारिश है कि इनको पैगाम दें कि खुदा के वास्ते गरीबों पे रहम करें, जो दिहाड़ीदार बंदा है वो बिल्कुल मर गया।
सर गाइस मैं इनसे बात करने आया था ग्लोबली हालात जो हमारे क्या चल रहे हैं, हमारे पॉलिटिक्स के ग्लोबली हालात क्या चलने आ रहे हैं। यकीन करें इनके ये बातें सुनने के बाद तो मैं इनसे क्या सवाल करूं। यहाँ पर हमारे मुल्क के अंदर हमारे जो गरीब तबका, जो छोटा तबका, जो middle class, lower middle class तबका है, उसके ये हालात हैं। तो मैं उनसे ग्लोबली लीडर्स के बारे में क्या बातें करूं?
हमारे
पहले हमारे हालात ही नहीं ठीक हो रहे।
हम तो उनसे सही पूछ रहे हैं, इनकी शक्लें देख के नफरत हो गई, टीवी पे शक्लें देखते हैं तो नफरत हो गई इनसे। शहबाज शरीफ क्या, नवाज शरीफ क्या, जरदारी क्या, इनकी सबकी शक्लें देखने को दिल करता। ये
सर अभी तो आपको शक्लें देखने को दिल नहीं कर रहा, पूरी दुनिया इनकी शक्लें नहीं देखना चाह रही।
हाँ जी, ये अल
अभी मैं आपको एक बात बताता हूँ, कुछ टाइम पहले की बात है, सऊदी अरेबिया के अंदर एक मीटिंग होती है, समिट होती है, जिसके अंदर यूक्रेन और रशिया के बारे में जंग होती है, उसके सुलह के लिए लोगों को बुलाते हैं। तो उसके अंदर pakistan के किसी को भी नहीं बुलाया गया, स्पेशली india को इनवाइट किया गया narendra modi का कि आप आओ, आपकी दोस्ती है बहुत अच्छी है, आपके जो रिलेशनशिप है अदर कंट्रीज़ के साथ बहुत अच्छी है। अभी की बात है कि अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका के अंदर मीटिंग होने जा रही है जिसके अंदर 67 कंट्री जा रही हैं, लेकिन pakistan का किसी को भी नहीं बुलाया,
इन्होंने अपना इमेज ही ख़राब कर दिया।
लेकिन india को बुलाया क्यों?
india को इसलिए बुलाया।